हेलो दोस्तों मैं आपका यूटूब दोस्त आपके लिए लेकर आया हूँ एक निया वीडियो क्या आप अपने बच्चों की हाइट को लेकर चिंतित रहते हैं तो यह है पांच बाते आपके लिए है अक्षर देखा गया है कि रिक्ति की परसनालिटी उसके कद़ पर बहुत अपके बच्चे भी चोटे ही कतके होते हैं लेकिन दोस्तों ऐसा बिलकुल भी नहीं है कई को दर्ति तईकों को समय रहते अपना कर भी आप अपने बच्चों की हाइट को बढ़ा सकते हैं पहली बात पूरी नीन शरीर के विखास के लिए पूरी नीद लेना बहुत ही जर जरूरी है नेंद पूरी ना होने पर श्रीर को बहुत ही बुरा असर पड़ता है दूसरी बात योग ताड़ासन योग ताड़ासन की मदद से लंबाई बढ़ाई जा सकती है चोटे बच्चे और टीनेजर्स इस आसन को रोज करके अपनी लंबाई छे फुर्ट तक बढ़ा साथ पैर की एड़ी भी उठती रहें पूरी एड़ी उठने के बाद श्रीर को पूरी तरह से दान दे और फिर गहरी सांस लें यह असन कद्ब के बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा है तीसरी बात दूप दूप हमारे श्रीर को विटामिन डी प्रदान करता है विटाम का मतलब यहां नहीं है कि आप तेज दूप में ही खड़े रहें सुबह और शाम को हलकी दूप होने पर आप सेख ले सकते हैं चौथी बाद फास्ट फूट से दूरी बच्चे की यह हाइट अधी अच्छी चाते हैं तो उसे पहले से ही फास्ट फूट से बचाएं चर्बी बनाने वाले बोजन और ज्यादा चर्बी लेने से परहेज कराएं इन सब चीजों से हाइट लंबी नहीं होती क्योंकि इन सब चीजों से शर पाजर, मचली, चिकन, हंडे, सोया बीन, बलिया, आलू, बीन्स और हरी सबजियां अपने बच्चों के बोजन में जुरूर शामिल करें। पांच भी बात पानी बरपूर पानी पीने से शरीर की सारी गंदगी बाहर निकल जाती है। बोजन अच्छे से पचने लगता है। यहां तक कि कम पानी पीने पर वोश्टिक भोजन लेने के बाद भी बच्चे की हाइट नहीं बढ़ती। इसलिए दोस्तों यह यह पांच बाते आपके बच्चे की हाइट को बढ़ाने के लिए बहुत ही मत्तवर हो सकती है। अगर आपको दोस्तों यहाई वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जूर करे। अगर आपको यह राय या कोई सजेशन लेना चाते हैं तो प्लीज कमेंट भी कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों